इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ketafung-Z Plus Lotion दो एंटीफंगल दवाओं का एक मिश्रण है जो त्वचा में फंगल इन्फेक्शन और डैंड्रफ का प्रभावी रूप से इलाज करता है। यह इन्फेक्शन उत्पन्न करने वाली फंगी को मारता है और खुजली और जलन से राहत देता है। Ketafung-Z Plus Lotion केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दवा की पतली परत को साफ और सूखे हाथों से त्वचा के केवल प्रभावित क्षेत्रों पर लगाया जाना चाहिए। दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोएं। अगर यह आपकी आंख, नाक या मुंह में चला जाता है तो पानी से धो लें। लक्षणों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है, तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें। दवा के बेहतर असर को सुनिश्चित करने के लिए इलाज का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। यह दवा आमतौर पर सुरक्षित है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। हालांकि अगर आपको एप्लीकेशन साइट रिएक्शन जैसे कि त्वचा पर जलन, लालिमा और खुजली का अनुभव हो तो अपने डॉक्टर से बात करें। यह संभावना नहीं है कि आप द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के कार्यों को प्रभावित करेंगी, लेकिन अगर आपने हाल ही में डैंड्रफ के लिए दूसरी दवा का इस्तेमाल किया है तो इसे इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। यह दवा गर्भवती महिलाओं को नहीं दी जाती है। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।